नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है पत्रकार Manish Kashyap से जुड़ी हुई। आपको बता दें कि जेल से रिहा होने के बाद उन्होंने सीधे तौर पर बिहार की नीतीश सरकार पर जमकर हमला बोला और नीतीश सरकार को कंस सरकार तक करार दे दिया। अब वो बेतिया पहुंच चुके हैं। बेतिया में उनका दमदार तरीके से स्वागत किया गया। जो तमाम समर्थक थे उनकी भीड़ उमड़ पड़ी और उन्होंने जोरदार तरीके से Manish Kashyap का स्वागत किया। इस दौरान Manish Kashyap जो है वो दहाड़ते हुए नजर आए और कहा कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। बता दें कि इससे पहले उन्होंने सीधे तौर पर बिहार को बदलने की बात कही है। ऐसे में अनुमान लगाया जा रहा है कि क्या अब Manish Kashyap जो है वो नीतीश और tejashwi yadav को बड़ी चुनौती दे सकते हैं राजनीतिक तौर पर, क्योंकि कहीं ना कहीं जिस हिसाब से उनके समर्थक उनका इस वक्त साथ दे रहे हैं, इस चीज को लेकर के ये अनुमान लगाया जा रहा है। बता दें कि बेतिया वही जगह है जहां पर Manish Kashyap ने सरेंडर किया था और उसके बाद उन्हें नौ महीने तक जेल में बितानी पड़ी और तमिलनाडु सरकार ने तो बाकायदा उन पर NSA भी लगा दिया। दरअसल patna high court से जमानत मिलने के बाद शनिवार को यूट्यूबर त्रिपुरारी तिवारी उर्फ Manish Kashyap बेऊर जेल से रिहा हो गए। उनके स्वागत में गेट पर समर्थकों की भारी भीड़ देखने को मिली। हंगामे से आशंकित प्रशासन ने जेल से बाहर पर्याप्त संख्या में बल को तैनात भी कर रखा था। वहीं Manish Kashyap लगभग नौ महीने तक तमिलनाडु और पटना के बेऊर जेल में रहने के बाद रिहा हुए। इसके बाद यहां से वे घर के लिए रवाना हो गए। बता दें कि आपको तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों की पिटाई का फर्जी वीडियो बनाकर इंटरनेट मीडिया पर वायरल करने के आरोप में Manish Kashyap ने बेतिया में आत्मसमर्पण किया था। तब से वो जेल में ही थे। जेल से बाहर निकलते ही Manish Kashyap ने नीतीश कुमार की सरकार के खिलाफ जमकर हल्ला बोला है। उन्होंने कहा कि उनके खिलाफ साजिश की गई थी, जिसकी वजह से उन्हें नौ महीने जेल में रहना पड़ा था। Manish Kashyap ने कहा कि जैसे कंस ने साजिश किया तो भगवान कृष्ण को नौ महीने बाद जेल में पैदा होना पड़ा था, वैसे ही बिहार में कई कंस हैं जिन्होंने उनके खिलाफ साजिश रची है। उन्होंने कहा कि यह सजा कोर्ट ने नहीं, नेताओं ने दी थी, उनके ऊपर NSA लगा दिया गया था। साथ ही उन्होंने कहा कि उन्नीस सौ अस्सी के बाद NSA के इंप्लीमेंट होने के बाद किसी भी मीडिया कर्मी, यूट्यूबर और सोशल वर्कर पर कभी भी NSA नहीं लगाया गया था। पहली बार Manish Kashyap के ऊपर यह धारा लगाई गई। हालांकि कोर्ट ने इसे हटा दिया, नहीं तो वो दो महीने के अंदर जेल से बाहर आ जाते। इसके बाद Manish Kashyap ने यह भी कहा कि चुनाव के वक्त कोई नेता रोजगार तो कोई नेता घर या सड़क बनाने की बात करता है, अगर वो काम नहीं करता तो वो भी झूठ है और उन पर भी वही धारा लगनी चाहिए जो कि उनके ऊपर लगाई गई। साथ ही Manish Kashyap ने कहा कि पहाड़ तोड़कर सड़क बनाने वाले दशरथ मांझी के परिवार को आज तक उनका हक नहीं मिला।
मांझी जैसे बिहार में करोड़ों घर हैं जो समस्या में पैदा होते हैं, समस्या में जीते हैं और समस्या के साथ ही अंतिम सांस लेते हैं। इसकी समस्या को जड़ से उखाड़ कर फेंकना है। उन्होंने सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, चाहे भ्रष्टाचार रूपी पहाड़ कितना भी ऊंचा या बड़ा क्यों ना हो जाए, उसे तोड़कर ही दम लेंगे। दरअसल आपको बता दें कि वो दशरथ मांझी के जो पहाड़ का स्थल है वहां पर पहुंचे थे, जहां पर दशरथ मांझी ने पहाड़ को काट करके रास्ता बनाया था और इसकी एक अलग ही मिसाल बिहार क्या पूरे दुनिया भर में दी जाती है। और वही स्थान पर पहुंच करके आज सीधे तौर पर Manish Kashyap ने बिहार के नीतीश और तेजस्वी सरकार पर यह बड़ा हमला बोला है। दरअसल आपको बता दें कि 12 मार्च 2023 को हथकड़ी पहने एक व्यक्ति की ट्रेन में यात्रा करते हुए वीडियो अपलोड की गई थी और इसी मामले में मनीष के खिलाफ एफआईआर हुई थी। मनीष पर आरोप लगाया गया कि सार्वजनिक भावनाओं को भड़काया है, इसके लिए वीडियो के साथ छेड़छाड़ भी की गई। पुलिस ने आईपीसी और आईटी अधिनियम की कई धाराओं के तहत कार्रवाई की थी। इस केस में patna high court ने Manish Kashyap को सशर्त नियमित जमानत भी दे दी है। बता दें कि Manish Kashyap पर कानूनी शिकंजा तब कसा था जब तमिलनाडु में बिहार के लोगों के खिलाफ हिंसा को लेकर एक वीडियो सामने आया था। आरोप लगाया गया था कि ये वीडियो मनीष ने फर्जी तरीके से अपने यूट्यूब चैनल पर दिखाया है। Manish Kashyap के वीडियो को तमिलनाडु पुलिस ने गलत बताते हुए केस दर्ज किया था। तमिलनाडु सरकार ने Manish Kashyap पर NSA के तहत भी कार्रवाई की थी। मनीष ने राहत पाने के लिए सीधे सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था। उस समय तमिलनाडु सरकार ने NSA हटाए जाने से इनकार करते हुए सुप्रीम कोर्ट में दलीलें भी दी थी। हालांकि मनीष को राहत मिल गई। वहीं मनीष के खिलाफ बिहार के बेतिया जिले में सात मामले दर्ज किए गए थे। इसमें विधायकों के साथ मारपीट, जान से मारने की धमकी के अलावा बैंक मैनेजर से मारपीट का भी आरोप लगा था। इस मामले में कुर्की जब्ती के बाद मनीष ने थाने में सरेंडर कर दिया था। तभी से Manish Kashyap को जेल में रखा गया था। वहीं तमिलनाडु में Manish Kashyap के खिलाफ छह मामले दर्ज किए गए थे। सिविल कोर्ट के फैसले के बाद मनीष को तमिलनाडु जेल में नहीं जाना पड़ा। मनीष को पटना की ही जेल में रखा गया। यहाँ कई मामलों में सुनवाई के दौरान पेशी होनी थी। वहीं तमिलनाडु में दर्ज मामले में पेशी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से की गई। साथ ही अगस्त महीने में पटना सिविल कोर्ट ने मनीष को बड़ी राहत दी थी और कोर्ट ने मनीष को तमिलनाडु जेल वापस नहीं जाने का आदेश भी दिया। तब वकील शिवनंद भारती ने बताया था कि तमिलनाडु में मनीष के खिलाफ कुल छह मामले दर्ज हुए थे, जिस पर उन्हें डिफॉल्ट बेल मिली थी। वहीं मनीष के खिलाफ आर्थिक अपराध इकाई ने चार मामले भी दर्ज किए थे। यानी कि कुल मिलाकर के बिहार से लेकर के तमिलनाडु दोनों ही राज्यों में Manish Kashyap पर कई सारे मुकदमे दर्ज किए गए, कई सारे धाराओं में दर्ज किए गए। यानी कि पूरी की पूरी कहीं ना कहीं प्लानिंग था कि Manish Kashyap जो है वो जेल में रहे और बाकायदा NSA भी लगाया गया, नेशनल सिक्योरिटी एक्ट, जिसको लेकर के ये कहा जाता है कि ये एक्ट अगर लग गया तो जाहिर तौर पर उसका पूरा का पूरा करियर बर्बाद हो जाता है। और अगर हम देखें पत्रकारिता जगत में तो ऐसा जो एक्ट है वो किसी पत्रकार पर नहीं लगाया जाता है, लेकिन तमिलनाडु सरकार ने ये एक्ट लगाया और इसको लेकर के जो Manish Kashyap सुप्रीम कोर्ट पहुंचे राहत के लिए, तब बाकायदा इस बेंच की अध्यक्षता करने वाले सीजेआई डीवाई चंद्रचूड़ ने बाकायदा ये कहा था कि ये कहीं से भी जायज नहीं है कि आप एक पत्रकार पर NSA की कार्रवाई करें, ये बिल्कुल भी ठीक नहीं है। और तुरंत सीजेआई ने इस एक्ट को हटाने की बात कही, इस धारा को हटाने की बात कही। जाहिर तौर पर देखने को मिला कि जब Manish Kashyap बेऊर जेल से रिहा हुए तब भी जेल के बाहर उनके आ, काफी ज्यादा समर्थक मौजूद थे, तमाम मीडिया चैनल्स भी मौजूद थे जो कि उनका इंटरव्यू ले रहे थे और इस दौरान उन्होंने बिहार की नीतीश सरकार पर जमकर हमला बोला। और इससे पहले भी कई सारे वीडियोस Manish Kashyap के वायरल हुए थे जब उनकी जेल में पेशी हो रही थी। इस दौरान भी उन्होंने हमला करते हुए ये कहा था lalu yadav और tejashwi yadav पर कि वो चारा चोर के बेटे नहीं हैं बल्कि फौजी के बेटे हैं और वो लड़ाई लड़ना जानते हैं। तो ये तमाम वीडियोस जो है वो लगातार Manish Kashyap के सोशल मीडिया पर वायरल होते रहे हैं और फिलहाल जिस हिसाब से Manish Kashyap का जो रूप देखने को मिल रहा है उसको लेकर के यही माना जा रहा है कि जल्द ही बिहार में Manish Kashyap जो है वह नीतीश कुमार और tejashwi yadav के लिए एक बड़ा सरदर्द बन सकते हैं, एक बड़ी टेंशन की वजह बन सकते हैं, क्योंकि उनके समर्थक इतनी ज्यादा तादाद में इस वक्त उन्हें सपोर्ट कर रहे हैं। और यही चीजें जब मार्च में गिरफ्तारी हुई थी Manish Kashyap की तब भी देखने को मिली थी। बाकायदा उनके जो समर्थक हैं वो सड़कों पर उतर आए थे, उन्होंने रोड बंद का आह्वान किया था, बिहार बंद का आह्वान किया था, क्योंकि Manish Kashyap की गिरफ्तारी की गई, उन पर NSA लगाया गया और इसका पूरा का पूरा जो माहौल है वो देखने को मिला था बिहार में और वहां पर तमाम चीजें बंद थी और एक एक व्यक्ति जो है वो Manish Kashyap का समर्थन करते हुए नजर आए थे। लेकिन अब Manish Kashyap बाहर आ चुके हैं, सीधे तौर पर वो सरकार को ललकारते हुए यहां पर नजर आ रहे हैं। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।